nitish kumar के NDA में वापसी के साथ ही chirag paswan की राजनीति पर खतरा मंडराने लगा है। जो chirag paswan कल तक छह लोकसभा और एक राज्यसभा सीटों पर दावा किया करते थे, अब उनका दावा बिल्कुल ही कमजोर हो गया है। क्योंकि उनके न चाहते हुए भी भारतीय जनता पार्टी ने nitish kumar को अपने साथ लाया और बिहार में NDA की सरकार बनाई। नौवीं बार nitish kumar ने मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। ऐसे में chirag paswan को लेकर अब चर्चा होने लगी है कि चिराग को जितनी सीटें दी जाएंगी उतना सीटों पर उनको कॉम्प्रोमाइज करना होगा। क्योंकि chirag paswan को मालूम है कि अगर लोकसभा पहुंचना है तो फिर भारतीय जनता पार्टी का सहारा लेना ही पड़ेगा। बिना भाजपा, बिना NDA के उनके लिए लोकसभा पहुंचना जो है वो काफ़ी मुश्किल भरा होता दिख रहा है। देखिए, ऐसे में जो सीटों का समीकरण जिसकी चर्चा हर तरफ हो रही है और कहा जा रहा है कि इसी समीकरण के आधार पर जो NDA गठबंधन के अंदर जो सीटों का समीकरण है, NDA गठबंधन के अंदर सीटों का बंटवारा होगा। क्योंकि यह सभी लोग जानते हैं कि NDA में दो बड़े दल हैं, भारतीय जनता पार्टी और जनता दल यू। सोलह सोलह सीटों पर भाजपा और जदयू चुनाव लड़ेगी, चूंकि जेडीयू की सोलह सीटिंग सांसद है। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी भी सोलह या फिर सत्रह सीटों पर चुनाव लड़ सकती है, चूंकि सत्रह उनके सिटिंग सांसद हैं। इसके अलावा chirag paswan की पार्टी को दो सीटें दी जाएंगी, जमुई और वैशाली को लेकर भी चिराग का डिमांड है कि वैशाली सीट उनको चाहिए, चूंकि वैशाली से कई लोगों को chirag paswan ने आश्वासन दिया है कि आप तैयारी कीजिए, हम आपको टिकट देंगे। तो ऐसे में उनका भी प्रेशर है, तो चिराग की मजबूरी हो जाएगी कि वैशाली किसी प्रकार से लिया जाए। इसके अलावा पशुपति कुमार पारस, खुद पशुपति कुमार पारस हाजीपुर से लड़ेंगे और प्रिंस राज समस्तीपुर से लड़ेंगे और चंदन सिंह जो उनके पार्टी के सांसद है, सूरजभान सिंह के भाई, किसी भी हाल में भाजपा हो या जदयू सूरजभान सिंह को इग्नोर नहीं कर सकती है, तो इसीलिए सूरजभान सिंह के भाई को भी टिकट दिया जाएगा। मतलब चिराग को दो और पशुपति कुमार पारस को तीन सीटें दी जाएंगी। इसके अलावा जीतन राम मांझी को एक सीट दी जाएंगी, कुशवाहा, उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी को भी एक सीट, क्योंकि उपेंद्र कुशवाहा को लेकर चर्चा थी कि इनको दो सीट भारतीय जनता पार्टी ने पहले ही कर दिया, लेकिन आज की तारीख में nitish kumar की वापसी हो गई है। तो ऐसे में जो सीटों का समीकरण है उसको इतना ही में सेट करना है। सीट तो चालीस से इकतालीस होगी नहीं, चालीस सीटों में ही सबको मैनेज करके रखना है। तो ऐसे में उपेंद्र कुशवाहा के पार्टी को एक लोकसभा की सीट दी जाएंगी, जो चर्चा है। हो सकता है कि उसके बदले, हो सकता है कि इसके अलावा राज्यसभा मिल जाए, एमएलसी मिल जाए, बिहार में मंत्री बनाया जाए, वो अलग बात हुई। लेकिन उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी को एक सीट है जिसकी चर्चा इस वक्त हो रही है कि मिल सकती है। लेकिन अब सवाल है कि सहनी, मुकेश सहनी, जिनको लेकर चर्चा है कि नीतीश जी चाहते हैं कि मुकेश सहनी की एंट्री NDA में हो जाए, तो मुकेश सहनी कितने सीटों पर आएंगे? मुकेश सहनी को लेकर भी चर्चा है कि वो चाहते हैं कि दो सीटें और एक राज्यसभा की सीटें मिल जाए, लेकिन फिलहाल उतनी सीटें NDA में नहीं दिख रही है।
उनको देने के लिए। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी जो सत्रह सिटिंग सांसद है, एक खुद में से माइनस करके जो है वो मुकेश सहनी की पार्टी को दे सकती है। तो ये समीकरण है सोलह सोलह दो तीन एक एक का समीकरण जो है वो NDA के अंदर फिट बैठ रहा है। और कहा जा रहा है कि अगर इस समीकरण पर भारतीय जनता पार्टी सहयोगी दलों से बातचीत करने की कोशिश करती है तो शायद संभवतः जो है वो तस्वीरें साफ हो जाएंगी और सभी लोग मान भी जाएंगे। लेकिन सबसे बड़ा सवाल chirag paswan के सामने है कि चिराग क्या करेंगे, चूंकि चिराग जो छः सीटों पर दावा किया करते थे उनको अब किसी भी हाल में दो से ज़्यादा सीट मिलती नहीं दिख रही है, चूंकि nitish kumar भी आ गए हैं। तो ऐसे में nitish kumar भी चाहेंगे कि किसी प्रकार से chirag paswan का कद जो है NDA में कम होना चाहिए, चूंकि chirag paswan के कारण ही nitish kumar की पार्टी तीन नंबर की पार्टी हुई है। और भारतीय जनता पार्टी ने इतना तो स्पष्ट कर दिया कि Nitish उनके लिए बहुत जरूरी है, ना कि chirag paswan जरूरी है। क्योंकि भाजपा को भी मालूम है कि चिराग की मजबूरी है। चिराग अगर उनको लगता कि हम जीत जाएंगे इंडिया गठबंधन से तो वो समय नहीं लगाते और इंडिया गठबंधन चले जाते, लेकिन वो चीज़ों को समझ रहे हैं और इसीलिए NDA को छोड़ने का नाम चिराग नहीं ले रहे हैं। और ऐसे में nitish kumar की हर वो कोशिश होगी कि पशुपति कुमार पारस का पलड़ा भारी रहे और चिराग का डाउन रहे। लेकिन इस सब के अलावा एक और सीट है जो chirag paswan को दी जा सकती है। chirag paswan की मां को राज्यसभा जो है भेजने की तैयारी भाजपा जो है वो अंदर ही अंदर कर रही है कि चिराग अगर दो सीटों पर नहीं मानते हैं तो फिर उनकी मां रीना पासवान को राज्यसभा भेजा जा सकता है, क्योंकि पिछली बार छः लोकसभा और एक राज्यसभा की सीटें दी गई थी। ऐसे में इस बार chirag paswan को दो लोकसभा और एक राज्यसभा दी जाएंगी। इसके अलावा पशुपति कुमार पारस गुट को तीन लोकसभा की सीटें दी जाएंगी। और इसी को लेकर चर्चा है कि इन्हीं समीकरण के आधार पर भारतीय जनता पार्टी अपने सहयोगी दलों के साथ समन्वय स्थापित करते हुए दो हज़ार चौबीस का लोकसभा चुनाव लड़ेगी।